हेलो फ्रेंट्स मेरे नए वीडियो देखते रहने के लिए मेरे वीडियो के नीचे दिये गए ये साइन सब्सक्राइब को अवश्य क्लिक करें इसके बाद ये बैल के साइन को क्लिक करें यहां इसको बॉक्स को क्लिक करने के बाद सेप करें ताकि आप नोटिफिकेशन विल hello my dear students and friends welcome back I am here again with a new video for you and again we are going to talk about so here in this second sentence is a essay and we are going to learn how to translate them into English कि कैसे करे तो कुछ थोड़ा अलग टाइप के हैं तो let's talk about them these are the sentences before your screen and the first one is मैंने तुम को भार खड़े होने को नहीं कहा है तो you must understand when we ask someone to do something किसी काम को करने के लिए जब हम किसी को कहते हैं तो हम उसमें ask का ही use करते हैं ठीक है तो मैंने तुम्हें बाहर खड़े होने को नहीं कहा है you must understand this is the tense in present perfect tense मैंने नहीं कहा है है तो ask हम work का use करेंगे यहां पर then that sentence should be I have not मैं आपको लिख के पूरा बता रहा हूं speaking में कैसे बोलेंगे वो बाल में बता हूं I have not asked you to stand outside मैंने तुमको बाहर खड़े होने को नहीं कहा I have not asked you to stand outside I haven't asked you to stand outside like that okay now let's come to the second coaching आने से पहले मैं अपना कॉपी और पैन लाना नहीं बूलता हूं कॉपी पैन लाना नहीं बूलता हूं तो I never forget तो इसको हम इस तरीके से बनाएं ठीक है ना I never forget to take my notebook and pen with me before I leave to coaching ठीक है तो ये sentence बन गया और बिफोर आई कम तो कोचिंग भी कह सकते हो आप ठीक है मैं क्लास में सर की बात ध्यान से सुनता हूं तो कोई बात ध्यान से सुनना होता है listen and it is always followed by two तो इसको हम कैसे बनाएंगे मैं क्लास में सर की बात ध्यान से सुनता हूं I always listen to sir carefully in classroom ठीक है इसको हम इस तरीके से वाई अल्वे लिसन टू सर केर्फुली इन क्लास रूम यह इसको हम लिसन टू केर्फुली ना लिखके तो पे अटेंशन भी कह सकते है I always pay attention to my sir ऐसे दी आप बोल सकता I always pay attention to my sir फिर केर्फुली नहीं बोलेंगे listen to carefully pay attention यह की बात है ठीक है in classroom next sir ने हमें कई बार क्लास में ध्यान देने को कहा है तो फिर वोई आगया कोई काम करने के लिए कहना again it is in present perfect sir ने हमें है न तो sir ने हमें है न तो sir ने हमें है? सर ने हमें है तो sir means sir और my teacher you can use my teacher has asked us to pay attention क्लास में दियान दिना है, my teacher has asked us to pay attention to him, कोई बात क्लास में दियान दिना हमा लव स्पूल को दियान से सुना, my teacher has asked us to pay attention to him in class, ठीक है, इसको ऐसे बना लेगे, ठीक है, नेक्स्ट देखी, चाय दूज से बनती है, तो actually इसको हम ये पैसे जैसा लगेगा आपको और पैसे नहीं बनता है, लेकिन ये सिंपल है, जैसे चाय दूज से बनती है, तो tea is prepared with milk होगा, ठीक है न, यहाँ पे लोग confused होते हैं, कि हम why use करें या with use करें, जैसे चाय दूज से बनती है, तो tea is prepared by milk, it's wrong, ये गलत है, tea is prepared with milk, क्यों सही है, मैं पता देता हूँ, explain करता हूँ इसको, देखिए, जब कोई बना रहा है, मैं बना रहा हूँ, चाय को तो buy होगा, लेकिन दूज चाय के अंदर मिल गया, इसलिए विदा है, the tea is prepared with milk, not buy, ठीक है, the tea is prepared with milk, अब ये एक अलग टाइम का sentence है, क्या आपका वहाँ जाना जरूरी है, तो इसको हम sentence कैसे बनाएंगे, इस तरीके, is it necessary for you to go there, क्या आपका वहाँ जाना जरूरी है, तो ये इस sentence को ऐसे बनाएंगे, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, तो प्लीज लाइक करिएगा, शेयर करिए, ताकि दूसरे लोग भी इसको देखें, सीख सकें, and you should subscribe to my channel to watch my new videos, which I upload almost every day, और अगर आप मेरे से पढ़ना चाते हैं, जल्दी सीखना चाते हैं, English, you may, I have already given, I have already given, I have already given, my email id and skype id here, in that video, and below that video, thanks for watching that video, thank you. झाल